हेलो एवरीवन, स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से आपके ही चैनल MasterKey पे, और आशा करता हूं कि आप सभी मस्त होंगे, जबरदस्त होंगे और जबरदस्त तरीके से अपने पेपर की तैयारी भी कर रहे होंगे। और जैसे MasterKey आप लोगों को जैसे हर एक पॉइंट को जैसे अच्छे से विजुअलाइज करा रहा है, हर एक पॉइंट को एक डीपली जाकर एनालिसिस आपको करा रहा है, क्वेश्चन करने के तरीके बता रहा है, उसको भी काफी आप इंजॉय कर रहे होंगे। तो जो भी बच्चे नए हैं, ज्यादा कुछ मैं उनसे बोलूंगा नहीं, उनको भी पता है कि नए हैं तो भाई एक काम आपका बाकी है कि चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में वो घंटी को दबाना ना भूलें। अपन बात कर रहे थे trigonometry का क्रैश कोर्स अपना चल रहा था और आज आपका उसका लेक्चर 4 है जिसमें अपन trigonometry रेशियो को पूरा कंप्लीट करने जा रहे हैं। और थर्ड लेक्चर में अपन ने देख लिया था फॉर एक्यूट एंगल कुछ trigonometric functions के रिलेशन देखे थे जो वाइस वर्सा भी एप्लीकेबल थे हर एक क्वेश्चंस पे और फॉर एक्यूट एंगल थीटा के लिए। आगे की बात करेंगे, थ्योरम नंबर 1 अपन ने देख लिया था, थ्योरम नंबर 2 की बात करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के और बिना किसी लेट हुए हुए। तो आइए चले स्टार्ट करें। तो आइए देखिए जी, नेक्स्ट जो अपने को पढ़ना है फॉर एक्यूट एंगल, फिर से कुछ ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो देखेंगे, लेकिन वो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का जो रिलेशन होगा वो किसमें होगा, स्क्वायर रिलेशन में होगा, स्क्वायरिंग करके करेंगे, ठीक है जी। तो आइए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले भाई साहब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया नहीं किया है तो प्लीज जाके कर लें, ताकि इसमें मेरा कुछ नहीं जाता, तेरा घाटा, ठीक है। तो आइए यार स्टार्ट करते हैं। थ्योरम नंबर आपका जो अब नेक्स्ट पढ़ना है, थ्योरम नंबर कौन सा ही है, दूसरा है। और थ्योरम नंबर दूसरा क्या बोलता है कि for any acute angle, for visible है क्या, क्या कलर, दूसरा कलर ले लूं, दूसरा ले लेता हूं, है ना, एक मिनट। क्या बोला जा रहा है कि for any acute angle, acute angle, clear, for any acute angle theta, prove that, फिर से प्रूव करना है, प्रूव that. अब क्या प्रूव करना है वो अपन देखते हैं एक एक करके। प्रूव that, पहला आपको प्रूव करना है कि साइन स्क्वायर थीटा, अब साइन स्क्वायर के थीटा कैसे लिखते हैं, साइन स्क्वायर पावर रिलेशन में मैंने बताया था, साइन स्क्वायर थीटा प्लस आपका कॉस स्क्वायर थीटा, इसकी वैल्यू होती है 1 के बराबर। कहीं पे भी sine square theta plus cos square theta, यानी साइन स्क्वायर थीटा दिखा और कॉस स्क्वायर थीटा दिखा, वो अगर एडिशन में है, अगर वो प्लस हो रहे हैं, आपस में जुड़ रहे हैं, तो उनकी वैल्यू डायरेक्टली किसके बराबर आप पुट कर सकते हैं भाई साहब, 1 के बराबर। लेकिन सर इसका प्रूफ तो मांगता है ना, अरे MasterKey तो प्रूफ मांगता है ना, MasterKey का हर एक बच्चा प्रूफ मांगता है, बिना प्रूफ के हम कुछ नहीं मानेंगे, तो प्रूफ भी मिलेगा आपको, बोला प्रूफ भी मिलेगा। दूसरा देख लेते हैं, दूसरा आपको प्रूफ क्या करना है for any acute angle theta के लिए कि 1 plus tan square theta One plus tan square theta, ये किसके बराबर होता है भाई साहब? सेक स्क्वायर थीटा के बराबर। ये किसके बराबर होता है? सेक स्क्वायर थीटा के बराबर। दूसरा आपको ये वाला आपको प्रूफ करना है trigonometric functions का जो रिलेशन है स्क्वायर रिलेशन में। तीसरा जो आपका आता है वो आता है one plus cot square theta. भाई साहब टेन आ गए तो कॉट भाई साहब बोलेंगे हम का है तुमसे कम है का, तुम्हारा उल्टा ही है भाई साहब, हम अगर तुम्हारा रिलेशन होगा तो हमारा नहीं होगा, तुम्हारी गर्लफ्रेंड बनेगी हमारी नहीं बनेगी, ऐसा हो ही नहीं सकता। तो one plus cot square theta is equal to cosec square theta के बराबर। ये तीन रिलेशन होते हैं स्क्वायर रिलेशन में जिसको आपको प्रूफ करना है। और एट द एंड आपको बताऊंगा मैं, एट द एंड आपको बताऊंगा, आज अपन ने ये छोटे से रिलेशन तीन रिलेशन को प्रूफ करके एक आपके trigonometry का चैप्टर भी उड़ा देंगे। हाँ हाँ जी, उसे बोलते हैं ना आ, एक, ए, एक तीर दो निशाने, वैसे काम करने वाले हैं आज। तो प्लीज वीडियो को स्किप करके ना देखें और अंत तक देखें, मजा बहुत आने वाला है। बोला मजा बहुत आने वाला है भाई साहब। तो trigonometry रेशियो में थ्योरम नंबर टू क्या बोल रहा है कि prove that for any acute angle theta, for any acute angle theta prove that कि sine square theta plus cos square theta is equal to one, one plus tan square theta is equal to sec square theta and one plus cot square theta is cosec square theta के बराबर। ठीक है सर, किसके लिए प्रूव प्रूव करना है? एक्यूट एंगल थीटा के लिए। तो वही अपना ट्रायंगल स्वाभिमानी जो अपन काम करते आ रहे हैं उसका अपन का वही करना है। ट्रायंगल बनाया, अब यहां पे क्या इसका नामकरण sir, this one is A, this one is B and this one is C. यहां बनता था आपका acute angle theta angle A पे, और एट बी पे 90 डिग्री का फॉर्मेशन, क्लियर। और इसी एक्यूट एंगल थीटा के लिए अपने को क्या प्रूव करना है, sine square theta plus cos square theta is equal to one, one plus tan square theta is equal to sec square theta, one plus cot square theta is equal to cosec square theta के बराबर। ठीक है जी। तो अब आइए, ये क्या होता था भाई साहब बेस, ये इस इस एंगल थीटा के लिए, इस एंगल थीटा के लिए बहुत ध्यान से सुनना, इस एंगल थीटा के लिए परपेंडिकुलर कौन सा होगा भाई साहब, ये वाला, तो परपेंडिकुलर का अपन माने थे वाई यूनिट के बराबर। इस एंगल थीटा के लिए बेस कौन सा होगा सर, ए बी, सर इसको माना था अपन एक्स यूनिट के बराबर। सर इस एंगल थीटा के लिए हाइपोटेनियस कौन सा होगा, ये सर, तो सर ये वाला। और देखो हाइपोटेनियस पहचानने का बहुत आसान तरीका है, जहां पे 90 डिग्री बनाना, 90 डिग्री के जस्ट सामने वाला साइड आपका हाइपोटेनियस होता है, काम खत्म, काम खत्म। तो ये कौन सा होगा, आर यूनिट के बराबर अपन ने माना था, क्लियर। तो इसमें इस ट्रायंगल में जो अपन ने लेट किया वो अपन ले लेते हैं। तो पहला लेट क्या किया है, let angle A is equal to theta is an acute angle, acute angle of a right angle, of a right angle triangle ABC, clear. दूसरा आ, दूसरा in a right angle triangle, in a right angle triangle A B C, angle B is equal to 90 degree and, uh, and base, and base is equal to A B is equal to कितना माना है अपन ने भाई साहब, एक्स यूनिट के बराबर। अरे बोलो ना रे बाबा। और दूसरा परपेंडिकुलर, this one is कौन सा है, बीसी या फिर सीबी, कुछ भी बोलो, तो ये कितना मान लिया अपन ने, वाई यूनिट के बराबर। एंड तीसरा आपका हाइपोटेनियस जो है सर एसी के बराबर, और इसको अपन ने मान लिया आर यूनिट के बराबर। अब ये सारे relation for acute angle theta के लिए जो रिलेशन अपन ने देखा, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज के कुछ रिलेशन देखे फॉर थीटा एंगल के लिए कि sine square theta plus cos square theta is equal to 1, उसको प्रूव करने के लिए एक मैं यहां पे थ्योरम एप्लीकेबल करूंगा जिसे आप बोलते हैं पाइथागोरस थ्योरम। अगर राइट एंगल ट्रायंगल आया तो पाइथागोरस तो एप्लीकेबल होगा ही भाई साहब, होगा ही सर। तो भाई by Pythagoras theorem, theorem h square is equal to क्या होता है, p square plus b square, hypotenuse का square is equal to perpendicular का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। ठीक है सर। तो सर इससे क्या होगा, तो इस ट्रायंगल के लिए जरा हाइपोटेनियस और बेस का रिलेशन लिख लीजिए और परपेंडिकुलर का, तो यहां से क्या हो जाएगा, हाइपोटेनियस is R S, R के आर यूनिट के बराबर था, R square is equal to x square plus y square के बराबर। तो यहां लिख लो ना भाई साहब, यहां लिख लो, ये क्या लिख लें भैया, R square is equal to क्या, perpendicular is y square plus का एक्स स्क्वायर के बरोबर। ये रिलेशन याद रखना, ये प्रूफ में काम में आएगा। This one is first equation के नाम से मैं दे देता हूं। क्लियर? तो ये अपन ने यहां तक अभी देखा। अब अपने को क्या प्रूफ करना, पहला अपना प्रूफ जो था वो था sir sine square theta plus cos square theta is equal to 1। क्या sir, sine square theta plus में cos square theta is equal to 1। Proof का मतलब मैंने आपको बताया था, what is proof, what is proof बोला तो सर प्रूफ का मतलब ये होता है कि कुछ चीजें एलएचएस में होती हैं right left hand side, and कुछ चीजें आरएचएस में होती है राइट हैंड साइड में। अगर मैं एलएचएस को सॉल्व करूं तो वो आरएचएस के बराबर हो जाए, या आरएचएस को सॉल्व करूं तो वो एलएचएस के बराबर हो जाए। इसी को तो बोलते हैं प्रूफ, इसी को तो बोलते हैं प्रूफ। तो भैया इसके एलएचएस में क्या है, sine square theta plus cos square theta. इसके आरएचएस में क्या है सर, इसके आरएचएस में है 1, तो 1 को सॉल्व करके इसके बराबर लाना इज वेरी डिफिकल्ट। लेकिन सर इस रिलेशन को सॉल्व करके इधर ले आना 1, ये थोड़ा हो सकता है, ये हो सकता है, पता नहीं होगा या नहीं होगा, लेकिन हो सकता है, क्योंकि इसको सॉल्व कर सकते हैं कुछ हद तक। इसमें क्या कांस्टेंट है ये, तो इसको क्या सॉल्व करेगा, 1 इज 1, 1 इज 1, ठीक है, एक्सक्यूज मी।
ठीक है, वन तो वन ही है ना सर, तो ठीक है। तो अब इसको आइए एलएचएस को सॉल्व करते हैं। अगर ये वन के बराबर आ जाएगा तो अपन मान लें कि ये रिलेशन सही है। तो साइन स्क्वायर थीटा यानी साइन थीटा पहले लिख लो, साइन स्क्वायर थीटा से पहले साइन थीटा लिख लो। साइन थीटा क्या होता है भैया? परपेंडिकुलर अपॉन में क्या? हाइपोटेनियस, परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेनियस। तो ऐसे अगर साइन स्क्वायर थीटा लिखना चाहते हैं तो साइन स्क्वायर थीटा किसके बराबर हो जाएगा? जब इधर स्क्वायर कर रहे हो तो इधर भी स्क्वायर होगा, तो ये हो जाएगा परपेंडिकुलर का स्क्वायर अपॉन में हाइपोटेनियस का स्क्वायर, परपेंडिकुलर का स्क्वायर अपॉन में हाइपोटेनियस का स्क्वायर। तो उस ट्रायंगल जो अपन ने ट्रायंगल बनाया उसके लिए भैया साइन स्क्वायर थीटा क्या हो जाएगा, जरा बताना मेरे लाल। तो साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा परपेंडिकुलर का स्क्वायर यानी sir y square, sir h square hypotenuse का स्क्वायर यानी आर स्क्वायर। क्लियर? ऐसा ही अपन कॉस के लिए लिखे तो कॉस थीटा अगर लिखना चाहे तो कॉस थीटा क्या होता है बेटा? Base upon hypotenuse. क्लियर? अगर कॉस स्क्वायर थीटा लिखना चाहे तो क्या हो जाएगा भैया? बेस का स्क्वायर अपॉन हाइपोटेनियस का स्क्वायर। तो उस ट्रायंगल के लिए अगर कॉस स्क्वायर थीटा लिखना चाहे तो क्या हो जाएगा मेरे लाल, जरा बताना। तो सर वहां था बेस क्या था? एक्स के बराबर, तो एक्स स्क्वायर अपॉन में हाइपोटेनियस क्या? आर स्क्वायर के बराबर। अब क्या बोला जा रहा है कि इन दोनों का summation sine square theta plus cos square theta, इन दोनों को जोड़ू तो वन के बराबर आना चाहिए। तो जोड़ के देखो अगर आ रहा है क्या, तो भैया साइन स्क्वायर थीटा कितना, क्या प्रूव करना था? साइन स्क्वायर थीटा प्लस में cos square theta is equal to one. Sine square theta कितना आया भैया? Y square upon r square. Sir cos square theta कितना आया? एक्स स्क्वायर अपॉन में r square is equal to one. यही प्रूफ करना है सर। इधर भी वन आ जाए इधर भी वन आ जाए, हो जाएगा प्रूफ। सर ये देखिए आर स्क्वायर यहां पे भी आर स्क्वायर है ना, यहां पे भी, दोनों में डिनोमिनेटर में आर स्क्वायर, एलसीएम ले लो तो क्या आ जाएगा भैया? आर स्क्वायर के बराबर। ऊपर क्या आ जाएगा? वाई स्क्वायर प्लस में क्या? X square is equal to क्या प्रूव करना है? वन के बराबर। Sir y square plus x square, अभी पाइथागोरस थ्योरम से अपन ने इसका रिलेशन लिख लिया कि y square plus x square कहां गया भाई साहब? इक्वेशन नंबर आ, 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 ये रहा। इस अब इस इक्वेशन पे देखो, अभी देखो यहां पे क्या लिखा अपन ने, y square plus x square किसके बराबर लिख सकते हैं? आर स्क्वायर के बराबर। किसके बराबर लिख सकते हैं मेरे लाल? आर स्क्वायर के बराबर। तो इसको लिख दो आर स्क्वायर के बराबर। इस वाले ऊपर वाले जो न्यूमरेटर में बना है y square plus x square, इसको लिख सकते हैं, ये है भैया आर स्क्वायर के बराबर। पाइथागोरस थ्योरम से अपन ने प्रूव किया तो यही लिख सकते हैं आर स्क्वायर अपॉन में r square is equal to, यहां से देखो आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कटा, प्रूफ करना है वन के बराबर, then one is equal to one. Sir LHS में भी वन, आरएचएस में भी वन, हो गया आपका प्रूव, हो गया आपका क्या प्रूव। प्रूव्ड मतलब क्या होता है? LHS is equal to RHS. अगर मैं एलएचएस को सॉल्व करूं तो आरएचएस के बराबर बन जाए, आरएचएस को सॉल्व करूं तो एलएचएस के बराबर बन जाए, तो इसी को बोलते हैं भाई साहब प्रूफ। तो यहां से अपने को क्या पता चला कि कहीं पे भी अगर आपको ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में ऐसे कुछ दिखे स्क्वायर रिलेशन में साइन स्क्वायर थीटा प्लस में कॉस स्क्वायर थीटा, किसको किसको क्या बोल सकते हैं? इस सीधे सीधे होता है किसके बराबर, वन के बराबर। साइन स्क्वायर थीटा दिख जाए, कॉस स्क्वायर थीटा देगा, उनका अगर जोड़ हो रहा है, उनका एडिशन हो रहा है, वो आपस में जुड़ रहे हैं, तो उनकी वैल्यू आपस में आप डायरेक्टली क्या लिख सकते हो, वन के बराबर होगी सर। तो पहला जो रिलेशन था उसका प्रूफ आपको यहाँ पे मिल चुका है। नेक्स्ट चलते हैं, दूसरा क्या था भैया? दूसरा सर अपने पास था कि one plus tan square theta, one plus tan square theta is equal to क्या, सेक स्क्वायर थीटा के बराबर। One plus tan square theta किसके बराबर हो जाए, सेक स्क्वायर थीटा के बराबर। क्लियर? तो अब आइए जरा यहां पे देखिए, अब फिर से एलएचएस, इधर है आरएचएस। एलएचएस मींस क्या, left hand side, RHS means क्या, राइट हैंड साइड। तो एलएचएस को अपन क्या करेंगे, इसको अपन सॉल्व करते हैं, इसको सॉल्व कर लेते हैं कि इधर, इधर दो टर्म है, इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो बहुत बहुत सारे बच्चे इसको भी सॉल्व करके इसके बराबर करेंगे, वो आपकी मर्जी है। मैं एलएचएस को सॉल्व करते हुए चल रहा हूं। तो भैया आइए यहां पर है भैया एलएचएस में क्या सॉल्व करना है, one plus tan square theta, और ये किसके बराबर ला देना है सॉल्व करके, सेक स्क्वायर थीटा के बराबर। तो भैया पहले one plus tan square theta, sir tan theta का formula तो पढ़ा है सर, टेन थीटा क्या होता है मेरे भाई साहब, टेन थीटा सर होता है क्या, परपेंडिकुलर अपॉन में क्या, बेस, परपेंडिकुलर अपॉन में बेस। सर यहां पे टेन स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा सर, इधर स्क्वायर कर रहे हो तो इधर भी स्क्वायर जाएगा, तो परपेंडिकुलर का स्क्वायर अपॉन में बेस का स्क्वायर। उस ट्रायंगल के लिए अगर परपेंडिकुलर का स्क्वायर अपॉन बेस का स्क्वायर लिखे तो क्या हो जाएगा, जरा बताओ मेरे को। सर परपेंडिकुलर का स्क्वायर यानी टेन स्क्वायर थीटा लिखना चाहते हैं, ऐसा बोल रहे हो ना उस ट्रायंगल के लिए, तो सर परपेंडिकुलर था वाई के बराबर तो वाई का स्क्वायर तो वाई स्क्वायर। सर बेस था एक्स के बराबर तो बे, बेस का स्क्वायर यानी x square. Sir tan square theta ये आ गया, सर टेन स्क्वायर थीटा ये आ गया, लेकिन अपने को प्रूफ क्या करना है, one plus tan square theta is equal to sec square theta. तो अब रख दो one plus tan square theta, one plus tan square theta, तो वन प्लस टेन स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ गई, वाई स्क्वायर अपॉन में एक्स स्क्वायर। ले लो एलसीएम भाई साहब, ले लो एलसीएम, तो क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर इसका एलसीएम हो जाएगा, एक्स स्क्वायर इसका एलसीएम हो जाएगा। इसके पास है वन, डिनोमिनेटर में भी वन है, न्यूमरेटर में भी वन, डिनोमिनेटर में एलसीएम है एक्स स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर जाके यहां मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो एक्स स्क्वायर प्लस का y square, x square plus का वाई स्क्वायर। अभी अभी पाइथागोरस रिलेशन से अपन ने देखा, इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, आर स्क्वायर के बराबर, तो आर स्क्वायर अपॉन में x square, R square upon में एक्स स्क्वायर। तो वह आर क्या है सर, are is क्या, हाइपोटेनियस, तो हाइपोटेनियस का स्क्वायर अपॉन में आपका क्या आ जाएगा, बेस का स्क्वायर, एक्स is base, तो बेस का स्क्वायर। सर हाइपोटेनियस अपॉन में बेस क्या होता है भाई साहब, हाइपोटेनियस अपॉन में बेस क्या होता है भैया, sec theta. Sir hypotenuse upon में बेस क्या होता है, सेक थीटा। क्या होता है भाई, सेक थीटा का formula क्या होता है भाई साहब, बोलो ना। अरे सर हाइपोटेनियस अपॉन में बेस, सर कैसे लिखा, सर कॉस थीटा का रिवर्स होता है ना, अरे कॉस थीटा का क्या होता है, रिवर्स होता है। कॉस थीटा क्या होता है सर, बेस अपॉन में हाइपोटेनियस। तो अगर इसका रिवर्स होता है तो क्या हो जाएगा, हाइपोटेनियस अपॉन में बेस। तो ऐसे ही अगर अगर सेक स्क्वायर थीटा लिखना चाहिए तो सेक थीटा का formula हो गया। सेक स्क्वायर लिखना चाहूं तो क्या हो जाएगा, एच स्क्वायर अपॉन में क्या, बी स्क्वायर के बराबर, यानी हाइपोटेनियस का स्क्वायर अपॉन में बेस के बेस का स्क्वायर। तो ये देखो ये क्या आ गया आपका, सॉल्व किया तो आपने क्या आ गया, हाइपोटेनियस का स्क्वायर अपॉन में बेस का स्क्वायर। इसको आप क्या लिख सकते हो, sec square, sorry sec square theta के बराबर। तो अपन ने एलएचएस सॉल्व किया और डायरेक्टली वो क्या आ गया, सेक स्क्वायर थीटा के बराबर। तो यानी यहां पे आपका हो गया प्रूफ। तो अगर कहीं पे भी आपको रिलेशन दिखे one plus tan square theta is equal to sec square theta के बराबर, आप उसको पुट कर सकते हैं। तो one plus tan square theta दिखे, अगर आपको सेक स्क्वायर थीटा में जाना है तो आप डायरेक्टली इसकी वैल्यू पुट कर सकते हैं। या सेक स्क्वायर थीटा हो, अगर आपको टेन में आना है तो सेक स्क्वायर थीटा को डायरेक्टली आप क्या लिख सकते हैं, one plus tan square theta के। अब यहां से बहुत सारे रिलेशन क्रिएट हो सकते हैं। जैसे देखो यहां इस ये ये पापा हैं, ये फादर हैं पापा, और अब इनके बच्चे बहुत सारे यहां से निकल सकते हैं। देखो कैसे सर, ये वन इधर ही रखो, टेन स्क्वायर को उधर भेज दो, तो वन इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, सेक स्क्वायर थीटा। अरे यार सेक स्क्वायर थीटा माइनस का टेन स्क्वायर थीटा। तो कहीं पे अगर आपको sec square theta minus tan square theta लिखे हुए दिखे तो आप डायरेक्टली उसकी वैल्यू वन के बराबर पुट कर सकते हैं। समझ गए, बहुत सिंपल है, यही बताना चाहता हूं। या फिर आपको एक और यहां से बच्चा निकल सकता है, इस टेन स्क्वायर को उधर भेज दो, टेन स्क्वायर को इधर ही रखो, इस वन को बस उधर भेज दो, तो यहां से क्या जाएगा, tan square theta is equal to sec square theta minus का वन। तो एक रिलेशन यहां से निकल गया। तो एक ही रिलेशन से बहुत सारे ऐसे आप सॉल्व कर सकते हैं LHS to RHS, RHS to LHS में भेज के। क्लियर है? तो ये भी प्रूफ आपका हो गया। तो कहीं पे भी ये सारे रिलेशंस यूज करने हैं, या फिर one plus tan square theta दिखा उसको सेक स्क्वायर थीटा में कन्वर्ट करना है, सेक में कन्वर्ट करना है, तो one plus tan square theta को आप डायरेक्टली सेक स्क्वायर थीटा लिख सकते हैं। या फिर sec square theta minus one minus tan square theta दिख गया तो उसको डायरेक्टली वन के बराबर पुट कर सकते हैं। Tan square theta is equal to sec square theta minus one लिख सकते हैं। तो ये सारे रिलेशन यहां से क्रिएट होके आते हैं। क्लियर? नेक्स्ट जो आपका थर्ड था उस पर चलते हैं अब। लास्ट थर्ड वन इज कौन था सर? थर्ड वन जो आपका था तीसरा, वो था one plus cot square theta is equal to क्या भाई साहब, कॉसेक, कॉसेक स्क्वायर थीटा के बराबर, कॉसेक स्क्वायर थीटा के बराबर। तो ये है भैया आपका LHS, this one is RHS। अगर प्रूफ करना है तो ये दोनों आपस में इक्वल होने चाहिए। तो अपन किसको सॉल्व कर रहे हैं भाई साहब, अपन सॉल्व करेंगे किसका, एलएचएस को सॉल्व कर रहे हैं। एलएचएस को सॉल्व कर रहे हैं तो एलएचएस को अगर सॉल्व कर रहे हैं सर तो वो आरएचएस के बराबर आना चाहिए। एलएचएस को सॉल्व कर रहे हैं तो बोला आरएचएस के बराबर आना चाहिए। तो पहले one plus cot square theta है, one plus cot square theta को अपने को सॉल्व करना है। इसको सॉल्व करके किसके बराबर आना है, कॉसेक स्क्वायर थीटा के बराबर। तो पहले कॉट थीटा देख लेते हैं सर, कॉट थीटा क्या होता है sir? Cot theta is sir tan theta का उल्टा, तो tan is P by B यानी परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो cot is B by P, B by P के बराबर। तो यहां से अगर अपन कॉट कॉट स्क्वायर थीटा लिखना चाहे, इसका स्क्वायर कर रहे हो तो इधर भी स्क्वायर हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा बेस का स्क्वायर अपॉन में परपेंडिकुलर का स्क्वायर, बेस का स्क्वायर अपॉन में परपेंडिकुलर का स्क्वायर। तो अगर उस ट्रायंगल, वो ट्रायंगल जो राइट एंगल ट्रायंगल अपन ने माना था, आओ दिखाऊं क्या, भूल गए या याद है, भूल जा, हाँ ये रहा ना, हिंदी सा हो गया तो इधर उधर डोल रहा है, अरे भाई साहब। अब इसके लिए अगर आप कॉट कॉट थीटा लिखना चाहो तो क्या हो जाएगा, y by sorry x by y के बराबर, बेस अपॉन में परपेंडिकुलर। अब कॉट थीटा ये हुआ, कॉट स्क्वायर थीटा क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर अपॉन में वाई स्क्वायर के बराबर, बहुत सिंपल। तो आ जाओ भाई सब चलते हैं फिर से, फिर से वहीं चलते हैं, राह वही है, चाह वही है, और प्रूफ भी करना है। अरे कहां चले गए भाई, छोटा हो जाओ थोड़ा सा, छोटा हो जाओ बच्चा, बच्चू छोटा एंड अब हो जाओ तुम बड़ा। तो यहां से आ गया भाई साहब कॉट कॉट स्क्वायर थीटा लिख लिया, बेस का स्क्वायर अपॉन में क्या परपेंडिकुलर का स्क्वायर। तो बेस अभी अभी दिखाया आपको, बेस किसके बराबर है भाई साहब, एक्स के बराबर और परपेंडिकुलर वाई के बराबर। तो यहां से कॉट स्क्वायर थीटा अगर लिखना चाहे उस ट्रायंगल के लिए तो क्या हो जाएगा भाई साहब, वो हो जाएगा सर बेस का स्क्वायर यानी एक्स स्क्वायर अपॉन में परपेंडिकुलर का स्क्वायर यानी वाई स्क्वायर, वाई स्क्वायर। अब ये आया भैया कॉट स्क्वायर की वैल्यू, कॉट स्क्वायर की वैल्यू आई, अब इसमें इसको पुट कर दो, इसमें पुट करो क्योंकि सॉल्व तो इसी को करना है ना। तो यहां क्या आ जाएगा one plus cot square theta, तो वन कॉट स्क्वायर थीटा का वैल्यू एक्स स्क्वायर अपॉन में क्या y square, x square upon में y square, y square LCM ले लो तो वाई स्क्वायर आपका एलसीएम आ जाएगा। तो यहां क्या चल जाएगा वाई स्क्वायर प्लस का x square, y square plus का एक्स स्क्वायर क्या लिख सकते हैं इसको भाई साहब, सर ये है, इसको लिख सकते हैं आप, ये अभी अपन ने प्रूव किया था पाइथागोरस से उस ट्रायंगल के लिए कि कहीं पे y square plus x square दिखे तो इसको डायरेक्टली आप आर स्क्वायर लिख सकते हैं, आर स्क्वायर अपॉन में क्या वाई स्क्वायर, are is क्या सर हाइपोटेनियस का स्क्वायर, हाइपोटेनियस का स्क्वायर अपॉन में सर वाई इज क्या परपेंडिकुलर का स्क्वायर, परपेंडिकुलर का स्क्वायर। तो सर हाइपोटेनियस अपॉन में perpendicular is what sir, hypotenuse upon में perpendicular is cosec theta. Sir hypotenuse upon में perpendicular is cosec theta. Sir cosec theta का formula याद करो ना भाई साहब, अरे कॉसेक थीटा का formula याद करो ना, क्या होता था सर, ये होता था हाइपोटेनियस अपॉन में परपेंडिकुलर। क्यों सर, क्योंकि ये साइन थीटा का उल्टा होता था, तो साइन थीटा क्या होता था जरा याद करो sir, sine theta perpendicular upon में हाइपोटेनियस, तो अगर इसका उल्टा करेंगे कॉसेक तो क्या हो जाएगा हाइपोटेनियस अपॉन में परपेंडिकुलर। क्लियर। तो अगर अपन देखना चाहें तो अब देखिए यहां पे हाइपोटेनियस अपॉन में परपेंडिकुलर है, तो हाइपोटेनियस अपॉन में perpendicular is what cosec थीटा। लेकिन सर हाइपोटेनियस का स्क्वायर अपॉन में परपेंडिकुलर का स्क्वायर है, स्क्वायर चल रहा है तो इधर भी स्क्वायर लगा लो, तो ये किसके बराबर आ जाएगा, कॉसेक स्क्वायर थीटा के बराबर। ये क्या आ गया, कॉसेक स्क्वायर थीटा के बराबर। तो यहां से आप ये भी रिलेशन प्रूफ कर लिए कि कहीं पे भी one plus cot square theta लिखा हो, one plus cot square theta लिखा हो, तो आप इसके डायरेक्टली क्या लिख सकते हैं, कॉसेक, अरे एक मिनट जी, कॉसेक स्क्वायर थीटा के बराबर। अब ये आपके पापा हो गए, ये आपके क्या हो गए, पापा, पापा इट्स मींस फादर, और फादर से बहुत सारे बच्चे निकलेंगे, देखो कैसे निकलेंगे सर। अब ये वन को इधर रखो, इस कॉट स्क्वायर थीटा जो एलएचएस है उसको आरएचएस में भेज दो, तो वन इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, कॉसेक को, अरे क्यों स्पेलिंग आज इतना गलत हो रहा है भाई, कॉसेक स्क्वायर थीटा माइनस का आपका कॉट स्क्वायर थीटा के बराबर। ये रिलेशन यहां से एक और आ गया, और, और रिलेशन निकालना है और निकाल लेते हैं भाई साहब। और क्या कर सकते हैं सर, इस वन को उधर भेज दो, यानी cot square theta is equal to क्या जाएगा, कॉसेक स्क्वायर थीटा माइनस का वन। तो ये सारे ऐसे आप रिलेशन एक ही रिलेशन से बना सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यहां पे तीन अपने को स्क्वायर रिलेशंस गिवन थे फॉर एक्यूट एंगल थीटा के लिए, अपन ने सारे सॉल्व कर लिए। अब अपन बात करने वाले हैं कि भैया मैंने बोला था एक तीर दो निशाने, एक तीर दो निशाने, वो कैसे मारेंगे सर, तीरंबाजी अब कैसे करेंगे, जरा देखो आओ मेरे लाल। क्या मैंने आपको ये रिलेशन पढ़ाया है क्या, tan थीटा को आप सीधे सीधे लिख सकते हैं साइन थीटा अपॉन में कॉस थीटा। दूसरा रिलेशन ये आपको प्रूव कराया है क्या, कॉट थीटा, आप ही बताना, cot theta is equal to cos theta upon में साइन थीटा। तीसरा रिलेशन ये प्रूफ कराया है क्या, tan थीटा इंटू में कॉट थीटा, ये इसके वन के बराबर होता है। चौथा रिलेशन ये प्रूफ कराया क्या कि साइन स्क्वायर थीटा प्लस में कॉस स्क्वायर थीटा, इसकी वैल्यू वन के बराबर होती है। पांचवा रिलेशन ये प्रूफ कराया क्या कि one plus tan square theta ये होता है सेक स्क्वायर थीटा के बराबर, सेक स्क्वायर थीटा के बराबर। छठा रिलेशन ये प्रूफ कराया क्या कि one plus cot square theta, one plus cot square theta ये किसके बराबर होता है भैया, कॉसेक स्क्वायर थीटा के बराबर। एक मिनट, कॉसेक स्क्वायर थीटा के बराबर। ये छह रिलेशन आपको प्रूफ कराएगा, जरा बोलो हाँ या ना। अरे कमेंट सेक्शन में आप ही बोल दो हाँ या ना, बोलो यार। हाँ सर कराया सर। तो सर इसी को क्या बोलते हैं, इसी छह रिलेशन को अपन बोलते हैं ट्रिगोनो, trigonometry ratio identities, identities, या फिर आप बोले तो trigonometry identities, या फिर दूसरी भाषा में आप सीधे सीधे आप बोल देते हैं क्या, trigonometry identities. हाँ सर, इसी को बोलते हैं trigonometry identities. तो ये क्रैश कोर्स चल रहा है, डिटेल कोर्स में मैंने इसके अलग से वीडियोस बनाए थे, लेकिन क्रैश कोर्स चल रहा है तो थोड़ा सा अपन रनिंग में तो रहेंगे ही। तो अपन यहां से ये रिलेशंस को ही बोलते हैं trigonometry identities, और इसी रिलेशंस को यूज करके अपन क्या करते हैं trigonometry में, आपके trigonometry रेशियो में या फिर trigonometry identities में या फिर trigonometry for some particular angles में अपन क्वेश्चंस करेंगे। तो एक चैप्टर और अपना बच रहा है trigonometry ratio of a some particular angle, जिसे अपन नेक्स्ट लेक्चर में कवर कर लेंगे, और इंपॉर्टेंट टाइप्स के क्वेश्चंस कितने बन सकते हैं आपके trigonometry में उसे भी अपन कवर करेंगे। तो I hope कि आज का लेक्चर काफी अच्छा लगा होगा और पता चला होगा कि एक तीर दो निशाने कैसा मारा अपन ने, भैया कैसा मारा। इसीलिए आपको यहीं से मैं प्रूफ करना चाह, प्रूफ करा दिया, ये स्क्वायर रिलेशन होते हैं, यहीं से मैंने आपको प्रूफ कराया कि भैया थोड़ी बहुत और चीजें अपन जानेंगे trigonometry identities में, लेकिन अपन ऐसा समझो कि 100% अगर trigonometry identities का कोई चैप्टर था तो उसको, उसको अपन ने 90% कवर कर दिया, 90% यहीं से। यही तो MasterKey का खासियत यार, यही तो खासियत है कि जाने अनजाने में ना जाने क्या चीजें करा देते हैं हम, आपको पता भी नहीं चलता और आपका चैप्टर भी खत्म हो जाता है। तो चलो यार, मजा आया तो कमेंट सेक्शन करके जरूर बताना। अभी के लिए इतना ही, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में। Love you guys, take care, bye bye.